Hello friends, welcome to my channel study with Ankita. स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल पर। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे SSC CHSL का प्रीवियस ईयर GK paper. तो चलिए शुरू करते हैं। ये है हमारा सेट फाइव। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which popular Indian band of the nineties release their first album Boondein with Mohit Chauhan as a lead. यानी कि इनमें से कौन सी इंडियन बैंड ने नाइन्टीज़ के टाइम पे अपनी फर्स्ट एल्बम रिलीज़ की थी बूंदे, जिसमें कि Mohit Chauhan as a lead थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिल्क रूट। सिल्क रूट हमारा बहुत ही पॉपुलर इंडियन बैंड है। आगे, in the 2019 Narendra Modi cabinet which portfolio is assigned to Smriti Irani. यानी कि स्मृति ईरानी के पास इनमें से कौन सा पोर्टफोलियो है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ministry of women and child development. और आप याद रखिएगा, स्मृति ईरानी जी के पास ministry of women and child development के अलावा भी मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल भी है। तो यानी कि स्मृति ईरानी जी के पास दो मिनिस्ट्रीज हैं, एक तो ministry of women and child development and दूसरी है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल। आगे बात करते हैं जो हमारी जो ministry of human resource development है, यानी कि एचआरडी मिनिस्ट्री है, वो है डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी के पास। और हमारी ministry of law and justice है रविशंकर प्रसाद जी के पास। रविशंकर प्रसाद जी के पास ministry of law and justice के अलावा electronics and technology communication portfolio भी है। आगे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर है सुब्रमण्यम जयशंकर के पास। ये सारे पॉइंट्स आप याद रखिएगा। आगे बात करते हैं, in which year the Indian cricket team won the ODI world cup for man for the second time. यानी कि हमारी इंडियन क्रिकेट टीम ने दूसरी बार वर्ल्ड कप कब जीता था ओडीआई का? तो इसका सही आंसर होगा 2011। आप सबको मालूम ही होगा, उस फाइनल मैच में हमने श्रीलंका को हराया था और उस समय हमारे कप्तान थे एम एस धोनी। हमने फर्स्ट टाइम वर्ल्ड कप जीता था 1983 में, जब हमारे कैप्टन थे कपिल देव जी, और हमने वेस्ट इंडीज़ को उस टाइम हराया था। वेस्ट इंडीज़ का ये लगातार तीसरी बार फाइनल था। वेस्ट इंडीज़ इससे पहले दोनों वर्ल्ड कप जीत चुका था और हमने इंडिया ने इस तीसरे वर्ल्ड कप में वेस्ट इंडीज़ को फाइनल में हरा के अपना पहला वर्ल्ड कप जीता था कपिल देव के कैप्टनशिप में। आगे बात करते हैं, in the context of cloud computing what is the full form of PaaS. यानी कि जब हम क्लाउड कंप्यूटिंग की बात करते हैं तो पास की फुल फॉर्म क्या होगी? इसका सही आंसर होगा प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस। आपको पहले क्लाउड कंप्यूटिंग समझनी होगी कि क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है। क्लाउड कंप्यूटिंग का मतलब होता है कि आप अपने जो डाटा है आपके पास, जो भी आपके पास फाइल है, जो भी किसी प्रकार का डाटा है, आप उसे अपने फ़ोन या कंप्यूटर में स्टोरेज ना करके एक आप एक सर्वर में स्टोर करें जो आपसे काफ़ी दूर हो, बट आपको जब भी वो डाटा चाहिए आप उसे एक सेकंड में ही ले सकते हैं। इसे ही हम क्लाउड, क्लाउड कंप्यूटिंग बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप समझ के चलिए कि जैसे फेसबुक है, आप अगर अपने फेसबुक में कोई भी पिक्चर अपलोड करते हैं पाँच छः साल पहले, ठीक है ना, तो आप अगर आप उस पिक्चर को देखना चाहते हैं अभी, आप अपने फ़ोन में देख सकते हैं। वो कैसे संभव होता है? क्लाउड कंप्यूटिंग से, क्योंकि आपकी जो फ़ोन की मेमोरी होती है, कंप्यूटर की मेमोरी होती है, वो बहुत ही छोटी होती है। आप इतनी सारी फ़ोटोज़ वगैरह उसमें स्टोर नहीं कर सकते। आप इसलिए अपने जो फेसबुक में अपलोड कर देते हैं पिक, आप उसे कभी भी किसी भी डिवाइस से असेस कर सकते हैं अपनी आईडी से। इसे हम बोलते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग। आज के ज़रिए में जो सारे जो फेसबुक हैं, ट्विटर हैं, जो भी हैं, जो नेटवर्क्स हैं, इन्होंने अपने डाटा सेंटर्स बना रखे हैं और अपने सर्वर्स बना रखे हैं जहाँ पे जो डाटा, इतना ज़्यादा डाटा स्टोर किया जाता है। इसे हम क्लाउड कंप्यूटिंग बोलते हैं, ठीक है ना। और प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस का मतलब क्या हुआ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इसमें टेक्निक में यूज़ किया जाता है ताकि डाटा को अच्छे से असेस कर सकें। आगे, which of the following bank was founded by Muttiah Chidambaram Chettiar Muthiah, ठीक है, इन चेन्नई इन 1937। तो कौन सा बैंक फाउंड किया गया था? इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा इंडियन ओवरसीज़ बैंक, ठीक है। इंडियन ओवरसीज़ बैंक के बारे में थोड़ा सा पढ़ लिए, ये एक तरह का हमारा पब्लिक बैंक है, ठीक है, और इसे फाउंड किया था 10 फरवरी 1937 में, ये याद रखिएगा। इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो हैं चेन्नई में, तमिलनाडु में। तो और इसके जो फाउंडर का नाम है ये है M C T M Chidambaram Chettiar, ठीक है। और इसकी जो टैगलाइन है वो है good people to grow with. आगे, the quote quote bombs and pistols do not make a revolution, the swords of revolution is sharpened on the whetting stone of ideas belongs to which of the following freedom fighters. यानी कि स्वॉर्ड, यानी कि अगर हम पिस्तौल और बम की बात करें तो इससे कोई रेवोल्यूशन नहीं आता। रेवोल्यूशन यानी कि कोई क्रांति नहीं आ गई, बट जो हमारी जो अपने जो आइडियाज़ हैं उनकी जो धार है, उस तलवारों की धार है, उसी से ये क्रांति आती है। ये किस फ्रीडम फाइटर ने कहा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा भगत सिंह, यानी कि शहीद भगत सिंह ने ये कोट कहा था। आइए भगत सिंह जी के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। भगत सिंह को हम शहीद भगत सिंह के नाम से भी जानते हैं। इनका जो बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है वो होती है 28 सितंबर को, और जो इनकी डेथ एनिवर्सरी थी वो थी 23 मार्च को। वो एक तरह के सोशलिस्ट थे और रेवोल्यूशनरी माने जाते थे और उन्हें सबसे मतलब हम इंपॉर्टेंस देते हैं जो इंडियन रेवोल्यूशनरी मूवमेंट थी। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को 23 मार्च को 1931 में फांसी की सज़ा दे गई, दे दी गई थी लाहौर कॉन्स्पिरेसी के तहत। लाहौर कॉन्स्पिरेसी में जो भगत सिंह ने जॉन सॉन्डर्स का कत्ल किया था। आगे, in which state is the Sasthamcotta lake located, यानी कि जो शास्तामकोट्टा लेक है ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा केरला। आइए थोड़ा सा केरला की और लेक्स के बारे में भी जान लेते हैं। केरला की जो पहले तो ये है सस्तमकोटा लेक, ये एक तरह का वेटलैंड है, यानी कि इसे हम वेटलैंड के मतलब बताते हैं। ये हमारी लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है इन केरला में, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट लेक्स हैं केरला की, तो ये थोड़ी सी उसकी लिस्ट है। Periyar lake, Vembanad lake. Vembanad lake Kerala के सबसे लॉन्गेस्ट लेक है और इसी में एक रेस कराई जाती है जिसका नाम होता है स्नेक बोट रेस, और इसे जवाहरलाल नेहरू ट्रॉफी कप से भी जाना जाता है। और एक अष्टामुडी लेक, पारावुर लेक, शास्तामकोट्टा लेक और वेलियानी लेक, ये कुछ इंपॉर्टेंट लेक्स हैं जो कि पेपर में अक्सर पूछ ली जाती हैं केरला से। आगे dolomite is an ore of which of the following metals, यानी कि डोलामाइट है, डोलामाइट है वो कौन से मेटल का ओर है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कैल्शियम, यानी कि डोलामाइट है कैल्शियम का ओर। आप जो ओर होते हैं वो भी याद कर लीजिए क्योंकि पेपर में इनसे से डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है। मैंने आपके लिए लिस्ट प्रोवाइड कर दिया कुछ जो इंपॉर्टेंट मेटल्स हैं, जिनके इंपॉर्टेंट मेटल्स और उनके ओर हैं, आप प्लीज़ इसे एक बार पढ़ लीजिएगा। आपको इसकी पीडीएफ मेरे ग्रुप में मिल जाएगी, telegram channel study with Ankita में। तो हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं जो इम्पोर्टेंट हैं। तो पहले जैसे सोडियम का चिली सॉल्ट पीटर, ट्रोना, बोरेक्स और कॉमन सॉल्ट। एल्यूमिनियम का बॉक्साइट काफ़ी इंपॉर्टेंट आता है पेपर में, और पोटेशियम का नाइट्रेट, कैमालाइट, मैग्नीशियम का मैग्नीसाइट, डोलोमाइट। डोलोमाइट आप कैल्शियम का भी है और इसमें देखो फॉर्मूला देखो, इसमें मैग्नीशियम का भी निकलेगा और कैल्शियम का भी निकलेगा, यानी कि ये कॉमन है। एप्सम साल्ट, ठीक है, कैरनलाइट, और कैल्शियम का देखो यहाँ पे डोलोमाइट आ गया, कैल्साइट, जिप्सम, फ्लोरसोपार, ठीक है, कॉपर का cuprite, copper glance, copper pyrites, silver का रूबी सिल्वर, हॉर्न सिल्वर, सारे आप इसको आप अच्छे से पढ़ लेना। मरकरी का सीनाबार काफ़ी पूछा जाता है पेपर में, ठीक है, और लेड का galena, antimony, stibnite, cadmium, greenoite, bismuth, bismuthite, iron के भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, haematite, limonite, magnetite, siderite, iron pyrite और कॉपर पायराइट, और कोबाल्ट का, कोबाल्ट का सिमलाइट, निकल का मिलराइट, ये आपको सारे मेरे उसमें मिल जाएँगे। यूरेनियम का भी पूछा जाता है कि पिच प्लांट कौन से मतलब और का है, तो आपको याद रखना है यूरेनियम का। ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, आप इससे याद कर लीजिएगा। आगे बात करते हैं, in April 2018 the United Nation General Assembly declared third June as, यानी कि 2018 में अप्रैल में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 3 जून को क्या मनाने का दिन घोषित किया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा वर्ल्ड बाईसाइकिल डे। और ये वर्ल्ड बाईसाइकिल डे इस बार भी मनाया गया है, थर्ड जून को याद रखिएगा, वर्ल्ड बाईसाइकिल डे मनाया जाता है। आगे, in which year was the Central Board of Revenue Act in India promulgated, यानी कि Central Board of Revenue Act किस साल में इंडिया में आया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा 1963 में आया था ये act. Central Board of Revenue Act का मतलब क्या हैगा कि ये एक तरह का हमें जो बोर्ड है, यानी कि जो टैक्सेस का अलग से एक बोर्ड बनाने का हमें मतलब हक देता है। इससे हम जो अपने Board of Revenue for direct taxes and for excises and customs to amend certain enactments for the purpose of conferring powers and the imposing duties on the said boards, यानी कि जो हमारा टैक्स का अपना जो सारा काम है इससे अच्छे से कर सकते हैं इस मतलब एक्ट से।
आगे बात करते हैं Indira Sagar dam is which is a concrete gravity dam is located in which of the following states of India. Indira Sagar dam इनमें से कौन से स्टेट में उपस्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश इंदिरा सागर डैम, और ये कौन सी नदी के बना हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा नर्मदा में। ठीक है, आइए मध्य प्रदेश के बारे में पढ़ लेते हैं। मध्य प्रदेश का जो स्टेटहुड डे है वो मनाया जाता है 26 जनवरी 1950 को। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। इसमें डिस्ट्रिक्ट्स हैं 52। गवर्नर हैं लालजी टंडन। लालजी टंडन को अभी आनंदी पटेल मध्य प्रदेश का कार्यभार संभाल रही हैं क्योंकि लालजी टंडन की तबीयत खराब होने की वजह से। और चीफ मिनिस्टर हैं Shivraj Singh Chouhan. Member of legislative assembly है 230, लोकसभा सीटें हैं 29 और राज्यसभा की यहाँ पे है 11 सीटें। मध्य प्रदेश की जो बाउंड्री है वो साझा होती है राजस्थान से, उत्तर प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से और महाराष्ट्र से, और छोटी सी बाउंड्री गुजरात से भी साझा होती है। ये आप याद रखिएगा, बाउंड्रीज वगैरह पेपर में अक्सर पूछी जाती हैं। आगे हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि मध्य प्रदेश की करंट अफेयर्स क्या है। तो chief of chief minister of Madhya Pradesh Shivraj Singh Chouhan, उन्होंने एक पोर्टल स्टार्ट किया था जिसका नाम था स्ट्रीट वेंडर रजिस्ट्रेशन, और एक मुख्यमंत्री शहरी पथ शहरी पाथ व्यवसायी उत्थान योजना। एंड इसमें क्या किया गया था, जो 300 करोड़ रुपए थे वो ट्रांसफ़र किए थे अर्बन लोकल बॉडीज़ को ताकि इन स्ट्रीट वेंडर्स की हेल्प कर सकें। और चीफ मिनिस्टर मध्य प्रदेश शिवराज सिंह चौहान ने एक और स्कीम की शुरू की थी जिसका नाम था everybody will get employment scheme through video conferencing. Madhya Pradesh में जो कि पुलिसमैन थे जिन्होंने अपनी ड्यूटी दी थी कोरोना के टाइम पे 30 दिनों तक के लिए, उन सबको कर्मवीर मेडल से सम्मानित किया जाएगा। और मध्य प्रदेश ने अपना एक अलग सा इनिशिएटिव शुरू किया था चरण पादुका स्कीम। इसमें से जो माइग्रेंट लेबर्स थे उन्हें चप्पलें दी, दी जा रही थी जो कि अपने अपने स्टेट से चलकर वापस जा रहे थे। और मध्य प्रदेश के होम मिनिस्टर डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने एक स्कीम लॉन्च की थी एफआईआर आपके द्वार योजना। इसमें क्या होगा, भोपाल में जिस एक तरह पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है जिसमें कि आपकी जो एफआईआर आपको लिखवानी है तो आप अपने घर पर भी एफआईआर लिखवा सकते हैं। आगे जो मध्य प्रदेश के इंपॉर्टेंट डैम्स की बात कर लीजिए, इंदिरा सागर डैम आपको मैंने पहले ही बताया नर्मदा नदी पर है, गांधी सागर डैम चंबल नदी पर, ओमकारेश्वर डैम नर्मदा नदी पर, बाणसागर डैम सोन नदी पर, भीमगढ़ डैम वाली वेनगंगा पे, राजघाट डैम बेतवा में और तवा रिजर्वियर डैम है तवा नदी पर। ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं। आगे, when pressure is applied to a fluid, the pressure changes is transmitted to every part of the fluid without any loss. Which of the following law explains this phenomena? यानी कि जब हम एक फ्लूइड है, कोई तरल पदार्थ है, उसे हम प्रेशर अप्लाई करेंगे तो जो प्रेशर है वो सारे के सारे फ्लूइड में फैल जाएगा विदाउट एनी लॉस, यानी कि प्रेशर का बिल्कुल भी लॉस नहीं होगा और वो इक्वली पार्ट में फैल जाएगा। तो ये कौन सा लॉ एक्सप्लेन करता है? तो इसका आंसर है पास्कल्स लॉ। और प्रेशर की यूनिट भी क्या होती है? पास्कल ही होती है, जो कि इसके जो पास्कल साइंटिस्ट थे उनके नाम पर रखी गई थी।
आगे, which committee was appointed as to give a detailed report on the non performing asset of public sector bank, यानी कि जो नॉन परफॉर्मिंग असेट, असेट होते हैं बैंकिंग के, पब्लिक सेक्टर बैंक्स के, कौन सी कमेटी बनाई गई थी? तो इसका सही आंसर होगा पनीर सेल्वम कमेटी। पनीर सेल्वम कमेटी। पहले आप समझिए कि नॉन परफॉर्मिंग असेट क्या होते हैं। एक ऐसा असेट यानी कि अगर कोई बैंक है वो आपको लोन दे रहा है तो आपको हर महीने ना अपनी जो ई एम, ई एम आई की किश्त होती है वो चुकानी होती है, यानी कि आपको किश्त भरनी होती है। बट जब आप उस किश्त को 90 दिनों तक ना भरो तो वो बैंक के लिए यानी कि एक नॉन परफॉर्मिंग असेट बन जाती है। आपसे बैंक ने आपको लोन दिया, यानी कि बैंक के लिए कोई एसेट है, यानी कि बैंक, बैंक के लिए एक जमा पूंजी है, वो वापस आएगी। बट जो जमा पूंजी 90 दिनों तक वापस ना आए तो वो बैंक है, जो बैंक के लिए जमा पूंजी थी वो एक नॉन परफॉर्मिंग बन गई, यानी कि अब उससे कोई लाभ नहीं होगा बैंक को, और 90 दिनों तक अगर ऐसा ना आए तो उसे नॉन परफॉर्मिंग असेट मान लिया जाता है। और ये हमारे जो पब्लिक बैंक हैं ये उनकी काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इसके लिए कमेटी की थी पनीर, Panneer Selvam committee. In January 2019, which panel was set up by the RBI to suggest measure to strengthen the safety of the digital payment ecosystem in India? यानी कि आरबीआई ने एक कमेटी इस्टेब्लिश की थी ताकि जो हमारे डिजिटल पेमेंट्स होते हैं, जैसे कि आजकल हम सब बरतते हैं, यूपीआई वगैरह यूज़ करते हैं, उनके लिए एक तरह के जो सुरक्षित करने के लिए एक डिजिटल पेमेंट कमेटी गठित की गई थी। उसका नाम क्या था, उसके हेड कौन थे? तो उसका नाम था नंदन नीलकेनी पैनल। नंदन नीलकेनी पैनल, और इसी के ये हेड थे नंदन नीलकेनी साहब, ठीक है। आगे, which of among the following has been appointed as the ethics officer of the Indian Cricket Board in March 2019? यानी कि एथिक ऑफिसर किसे बनाया गया था बीसीसीआई में, इंडियन क्रिकेट बोर्ड में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी के जैन। डी के जैन को बनाया गया था। आगे अब हम थोड़ा सा क्रिकेट के बारे में पढ़ लेते हैं। Board of control for cricket in India, यानी कि जो हमारा इंडिया में क्रिकेट को कंट्रोल करता है, जिसे हम बीसीसीआई कहते हैं, board for, board of control for cricket in India, इसकी जो हमारी एक नेशनल गवर्निंग बॉडी है क्रिकेट के लिए। This board was formed in December 1928, यानी कि जो 1928 में फाउंड किया गया था, ठीक है। इसके प्रेसिडेंट अभी हैं सौरव गांगुली, और जो सेक्रेटरी हैं वो हैं जय जय शाह, और हेडक्वार्टर्स हैं इसके मुंबई में। फाउंड किया जाता था 1928 में। In which year was the State Financial Corporation Act passed? The act provides, provides for the establishment of the State Financial Corporation. ये एक्ट कब पास किया गया था? तो ये पास किया गया था 1951 में, कारण कि ये एक्ट पास किया गया था ताकि जो हमारे स्टेट्स हैं उन, उन्हें, उन, उनमें भी फाइनेंशियल कॉरपोरेशन इस्टेब्लिश किया जा सके।
ठीक है, आगे बात करते हैं the the distributary of which river takes the name Padma in Bangladesh, यानी कि कौन सी रिवर है जिसका कि नाम बांग्लादेश में जाके पद्मा हो जाता है। तो इसका सही आंसर होगा हमारा गंगा। गंगा नदी का नाम बांग्लादेश में पद्मा हो जाता है। आइए गंगा की बात कर लेते हैं। गंगा हमारी निकलती है गोमुख, यानी कि गोमित जो ग्लेशियर्स हैं वहाँ से ये निकलती है। ठीक है, तो ये चलती चलती जहाँ पे उत्तर प्रदेश, वाराणसी, इलाहाबाद, पटना और जब जब बांग्लादेश जाती है तो इसका नाम हो जाता है पद्मा। और फिर फाइनली जाकर जहाँ जहाँ पे जो डेल्टा बनाती है सुंदरबन डेल्टा, और फिर बे ऑफ बंगाल में ये ड्रेन हो जाती है ये नदी। हमारी इंडिया के सबसे लॉन्गेस्ट नदी यही है। ठीक है, और बंगा जो गंगा है उसकी जो ट्रिब्यूटरीज का नाम है, काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज हैं। लेफ्ट का नाम है रामगंगा, गारा, गोमती, घाघरा, गंडक, बोरही, गंडक, कोशी, महानंदा और ब्रह्मपुत्रा। और जो राइट ट्रिब्यूटरीज हैं उसका नाम है जमुना, तमसा और सोन, पनपन, फाल्गु, क्यूल, करमानसा, चंदन, अजॉय, दामोदर और रूपनारायण। ठीक है, the Valley of Flowers National Park is located in, तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा उत्तराखंड में। वैली ऑफ फ्लावर्स लोकेटेड है उत्तराखंड में। आइए हम उत्तराखंड के और कुछ नेशनल पार्क्स के बारे में भी जानकारी हासिल कर लेते हैं। तो हमारा जो फर्स्ट पार्क है वो है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। जो ये पार्क है ये हमारा इंडिया का सबसे ओल्डेस्ट है और इसका पहले नाम हुआ करता था हेली नेशनल पार्क। एक हमारा Rajaji National Park, Valley of Flowers National Park, Nanda Devi National Park जो कि एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, और गंगोत्री नेशनल पार्क और Govind Pashu Vihar National Park and Sanctuary. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पेपर में अक्सर पूछ लिए जाते हैं। Who is the Asian cricketer named as the first non British president of the prestigious Melbourne Cricket Club? यानी कि इनमें से जो कौन सा एशियन क्रिकेटर है जिन्हें कि first time non British president नियुक्त किया गया है मेलबर्न क्रिकेट क्लब का, तो इसका सही आंसर हमारा होगा कुमार संगकारा। कुमार संगकारा को फर्स्ट टाइम एक नॉन ब्रिटिश प्रेसिडेंट बने हैं एमसीसी के। बट अभी जो अभी रिसेंट में बने हैं उनका नाम है क्लेयर कोनोर। ये एक फीमेल है और जो कि फर्स्ट टाइम फीमेल बनी है। तो ये क्वेश्चन पेपर में इंपॉर्टेंटली पूछा जाएगा, पक्का पूछा जाएगा कि जो मेलबर्न क्रिकेट क्लब की जो फर्स्ट फीमेल है वो कौन बनी है, क्योंकि जब जहाँ पे फीमेल वर्ड जुड़ जाए और वो भी फर्स्ट जुड़ जाए तो वो क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए आप याद रखिएगा क्लेयर कोनोर। ठीक है, आगे the world body governing of which sports has introduced a new game format called triples, यानी कि कौन सी गेम ने एक नया फॉर्मेट लॉन्च किया जिसका नाम है ट्रिपल्स। तो इसका सही आंसर होगा बैडमिंटन। बैडमिंटन में एक नया न्यू फॉर्मेट खेला जाएगा। पहले आगे हम डबल्स खेलते थे तो अब खेलेंगे ट्रिपल्स, यानी कि इसमें क्या होगा कि हर एक टीम में तीन तीन प्लेयर्स होंगे और हर टीम में एक ना एक फीमेल होनी कंपलसरी ज़रूरी ही होगी। ठीक है, आप याद रखिएगा बैडमिंटन में लॉन्च किया गया है नया format triples.
Which of the following is not one of the tools of robotic process automation, यानी कि इनमें से रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन का कौन सा टूल नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा पावर सेंटर। पावर सेंटर नहीं है। रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन क्या होता है कि जो रोबोट्स एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए काम करते हैं उसे हम रोबोटिक्स प्रोसेस ऑटोमेशन बोलते हैं। इसमें हमें बेनिफिट्स क्या मिलते हैं कि उसकी एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी होगी, low technical barrier, compliance, non invasive technology, improved employee morale, productivity अच्छी होगी, रिलायबिलिटी अच्छी होगी और जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो भी अच्छी होगी। आगे Pandit Shiv Kumar Sharma who is a recipient of Padma Vibhushan is associated with which of the following instruments, यानी कि पंडित शिव कुमार शर्मा इनमें से कौन से इंस्ट्रूमेंट से हैं? तो इनका सही आंसर होगा संतूर से। पंडित शिव कुमार, शिव कुमार शर्मा बिलोंग करते हैं संतूर से। Reliance Infrastructure has bagged a rupees 648 crore contract from the Airport Authority of India to build a new airport at which of the following locations of Gujarat. यानी कि जो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर है उन्होंने एक नया गुजरात में एयरपोर्ट बनाने की का कॉन्ट्रैक्ट हासिल किया है, तो कौन सी जगह में किया है? तो इसका सही आंसर होगा हीरासर में। For which specific reason is Pingali Venkayya remembered even today, यानी कि पिंगाली जो वेंकैया है उन्हें अभी कौन से रीज़न के लिए आज भी जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा कि designed the Indian national flag, उन्होंने जो इंडियन नेशनल फ्लैग था उसे डिज़ाइन किया था। आइए नेशनल फ्लैग के बारे में जान लेते हैं। यह है हमारा राष्ट्रीय झंडा, जो कि जिसे हम तिरंगा बोलते हैं, जो कि इसमें तीन कलर होते हैं, केसरी, सफ़ेद और हरा। और इसके जो बीच में एक अशोक चक्रा होता है जिसकी कि ट्वेंटी फोर स्पोक्स होती हैं। ये हमारा जो नेशनल फ्लैग है इसे अडॉप्ट किया गया था twenty second of July nineteen forty seven को। डेट याद रखिएगा, पेपर में बहुत बार पूछी गई है। और जिसका लेंथ और विड्थ का रेशो होता है वो होता है विड्थ और लेंथ का टू बाई थ्री, और इसे डिज़ाइन किया गया था पिंगली वेंकैया जी के द्वारा। आगे the term systolic and the diastolic are used in the context of, जो सिस्टोलिक एंड डिस्टोलिक हैं वो कौन से कंटेक्ट में, कंटेक्स्ट में यूज़ किए जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा मेजरिंग ब्लड प्रेशर, यानी कि जब हम ब्लड प्रेशर मापते हैं तो हम दो टर्म्स को मापते देखते हैं, एक होता है सिस्टोलिक और डायस्टोलिक। जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है ब्लड प्रेशर को मेजर करने का उसे हम बोलते हैं स्फाइगोमैनोमीटर, स्फाइगोमैनोमीटर। ठीक है, आज का ये हमारा आखिरी क्वेश्चन था। आशा करती हूँ आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको प्लीज़ इससे पसंद आया तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए and also subscribe to my channel. और अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो this is my telegram channel, you can join me here. Thank you.